बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro Tak dot com.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका astro tak पे। आप देख रहे हैं किस्मत के पत्ते। दोस्तों, मैं हूं Shruti Dwivedi और बात करते हैं कैसा जाएगा आपका आज का रविवार, क्या कुछ कह रहे हैं टैरो कार्ड्स आपके बारे में आज के दिन के बारे में, चलिए जान लेते हैं। ये Sun Sign बेस्ड है, मून साइन बेस्ड नहीं है, यानी कि आपके ज़ोडिएक के हिसाब से है, कब आपका जन्म दिवस आता है उसके हिसाब से है। चलिए जान लेते हैं पहली राशि मेष राशि वालों का आज का दिन कैसा जाएगा। आ, थोड़ी सी मेहनत करेंगे, घर की साफ सफाई, घर के काम, घर को कैसे सजाना है, घर से जुड़ी हुई तमाम चिंताएं, और कोई नतीजे पर नहीं पहुंचेंगे। काम तो करेंगे लेकिन कोई जो कहते हैं ना लास्ट रिजल्ट रुक जाएगा, मतलब होते होते काम थोड़े से रुक जाएंगे, कोई एक चीज़ छूट जाएगी। तो बिल्कुल चेकलिस्ट बनाकर काम करें। ऑफिस का भी काम घर पे ला सकते हैं आप में से कई लोग, तो ऑफिस के भी काम हैं वो पेंडिंग चल रहे हैं, उनको भी पूरा करने का प्रयास करें। आपको ऐसा लग रहा है आप मेहनत बहुत करते हैं, चाहे वो घर पे हो चाहे वो ऑफिस में हो, लेकिन परिणाम नहीं मिल रहा है। यही आपके लिए फ़िलहाल चैलेंज है। तो आपको एकदम सही डायरेक्शन में काम करना है, तभी आपके मन के हिसाब का होगा। चलिए बात करते हैं अब अगली राशि की, क्या कह रहे हैं कार्ड्स वृषभ राशि वालों के बारे में। वृषभ राशि वालों, मन में हताशा हो सकती है। जिस हिसाब से हम चीज़ों की उम्मीद कर रहे हैं वो होती हुई नहीं नज़र आ रही है। हो सकता है कि आप अपने जीवन साथी से कोई बात छुपा रहे हैं, वो उजागर हो जाए। हो सकता है कि आपके जीवन साथी या कोई और व्यक्ति आपसे कोई बात छुपा रहा है, वो छुप के आए। मेरा कहने का मतलब है छुपे हुए राज बाहर आएंगे, जो कि चैलेंजिंग हो सकता है, कहीं ना कहीं मायूसी हो सकती है, दुख हो सकता है। और एक चीज़ का ध्यान रखें, अगर आपको किसी बीमारी के सिम्टम हैं तो प्लीज़ मेडिकल चेकअप कराएं, क्योंकि कई बार क्या होता है, छुपी हुई चीज़ क्या होती है, कई बार मेडिसिन मेडिकली कोई प्रॉब्लम होती है जो निकल के आती है, तो मेडिकली भी आपको इस समय पर अपना ध्यान देना बेहद आवश्यक है। चलिए बात करते हैं अब अगली राशि की, क्या कह रहे हैं कार्ड्स मिथुन राशि वालों के बारे में। प्यारी सी खबर, प्यारा प्रस्ताव, एक अच्छा समय, एक अच्छा दिन आज का आपका जाएगा। किस्मत आपका साथ दे रही है। रिलेशनशिप पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत अच्छा है। किसी पुराने दोस्त से बातचीत होगी, कहीं ना कहीं मन लगेगा, कोई एक ऐसी बात होगी जिससे कि मन में एक अलग एनर्जी रहेगी। आप कुछ नया करना चाहेंगे। जब आप घर भी सजाएंगे तो अपना पर्सनल टच देना चाहेंगे, कोई भी काम करेंगे तो उसमें अपना पर्सनल टच देना चाहेंगे कि कहीं ना कहीं एक अपनी छाप छोड़ेंगे आज के दिन आप। कोई ऐसा काम होगा आपके द्वारा जो कि ऐसा लगेगा कि वाओ कितना बढ़िया गया आज का दिन, ऐसा कुछ एक नज़र आ रहा है। चलिए बात करते हैं अब कर्क राशि वालों के बारे में। कर्क राशि वालों, आज का दिन ठीक है, फाइनेंशियली ठीक है। घर की साज सजावट, घर को कैसे सजाना है, कुछ नया सामान लाना है, घर से जुड़ा हुआ कोई भी निर्णय हो, डिसीजन हो, घर में एक आध दो लोगों का एक्स्ट्रा खाना ज़रूर बना लीजिएगा। इस समय पर मेहमानों का आना जाना लगा रहेगा और मन में अच्छी सी फीलिंग आएगी, खुशी रहेगी। बहुत बढ़िया तरीके से नियंत्रण के साथ आप आज के दिन को बिता पाएंगे, बहुत अच्छे से ग्रोथ, सफलता की तरफ जा पाएंगे और कई मायनों में अपने आप को आप सफल महसूस करेंगे। बात करते हैं अब सिंह राशि वालों के बारे में। सिंह राशि वालों, इस समय आप बहुत ज़्यादा उम्मीद ना करें। कहाँ उम्मीद ना करें? अगर आपने किसी को पैसे दिए हैं तो वो वापस नहीं आए, अगर आपने कोई सामान ख़रीदा है, रिटर्न पॉलिसी में डाला है तो उसका रिटर्न नहीं आया, कहीं आपने आ, कोई चीज़ फंस गई है आपकी तो उसके हिसाब का नहीं आ रहा है। ओवरऑल मैं कहूँगी कि जो परिस्थिति है उसी परिस्थिति को मेंटेन करना है, उस परिस्थिति से बदलाव ना करें और किसी भी प्रकार का आप निर्णय ना लें अपने इनकम सोर्स को लेकर। आपका जो आय का स्रोत स्रोत है उसको बना के रखें, वहाँ पर कोई गड़बड़ी ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखें। इस समय पर जॉब जाने की रिस्क हो सकती है, कई लोगों की जॉब से जुड़ी हुई परेशानी हो सकती है, धन से जुड़ी हुई परेशानी हो सकती है, तो एकदम जम के बैठना पड़ेगा ताकि चीज़ें आपके नियंत्रण में रहें। दिन ठीक है, बहुत ख़राब नहीं है तो बहुत अच्छा नहीं है। आप ओवरऑल समझेंगे कि आपने अपने जीवन का मैक्सिमम टाइम, समय भी और धन भी एक ही जगह डाल दिया है और उसका उस हिसाब से परिणाम नहीं मिला है, चाहे वो आपके संबंध हो, चाहे वो आपका धन हो। मतलब कि आपके दिमाग में इस तरीके के तमाम थॉट्स रहेंगे कि मैंने इतना इन्वेस्ट तो कर दिया है लेकिन इस हिसाब से मिल नहीं रहा है। चाहे आप किसी भी संबंध में देखें, आप देते बहुत ज़्यादा हैं, आपको मिलता बहुत कम है, चाहे वो श्रेय हो, चाहे वो आपका काम हो, चाहे आपकी सराहना हो, सब कुछ थोड़ा सा स्लो है और यही चिंता आपको सता सकती है। और ये मिस्टेक दोबारा नहीं करनी है। अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ के करें, कहीं आपके म्यूचुअल फंड्स या शेयर्स में डाले हुए पैसे फंस सकते हैं इस समय पर, तो आपको फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स बहुत सोच समझ कर करनी चाहिए। इस समय कन्या राशि वालों बहुत ग्रेट नहीं नज़र आ रहा है। चलिए जानते हैं अगली राशि। चलिए बात करते हैं अब तुला राशि वालों के बारे में, कैसा जाएगा आज का दिन। तुला राशि वालों, आज का दिन थोड़ा सा एडजस्टमेंट का है। जैसे आप चाह रहे हैं वैसे परिस्थितियां ना हो। कई बार हमको अपने हिसाब से एडजस्ट करके चलना पड़ता है। संतुलन बनाएं, एडजस्ट करें, थोड़ा सा पेशेंस रखें, धैर्य रखें, बहुत जल्दी किसी भी चीज़ पे रिएक्ट ना करें क्योंकि कहीं ना कहीं आपका मूड स्विंग हो सकता है। पर आप जैसा चाह रहे हैं वैसे मन के हिसाब का नहीं होगा। थोड़ा सा मैं जैसे कह रही हूँ, कंट्रोल रखें, धैर्य रखें, चीज़ें होंगी, स्लो होंगी, मन के हिसाब की नहीं हो रही हैं, तो ये आपके लिए थोड़ी सी परेशानी का कारण बन सकती हैं। लेकिन ओवरऑल आज का दिन आपका एवरेज जाएगा, बहुत ख़राब नहीं, बहुत अच्छा नहीं, लेकिन हाँ एक जो होता है ना बीच का रास्ता, बीच का रास्ता आज के दिन अपनाएंगे तो दिन आपका बेहतर कट जाएगा। चलिए बात करते हैं अब स्कॉर्पियोज के बारे में। स्कॉर्पियोज आज का दिन बेहद शानदार जाएगा। वृश्चिक राशि वालों, कोई चीज़ की प्लानिंग कर रहे थे, किसी हिसाब से चलना था, कोई दिन आपके हिसाब से जाए, कोई चीज़ें आपके हिसाब के जाएं, मन के मुताबिक चीज़ें होती हुई नज़र आ रही हैं। जैसा आप सोचेंगे वैसा आप कर पाएंगे, जो आप चाह रहे हैं वैसा आप हासिल कर पाएंगे। प्रस्ताव नौकरी से जुड़ा हुआ, प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ, विवाह से जुड़ा हुआ, रिलेशनशिप से जुड़ा हुआ, अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ा हुआ, कोई ना कोई एक ऐसा मौका मिलेगा जो कि मन में एक अलग उत्साह देगा।
अगर आपने कहीं बाहर अप्लाई किया जॉब के लिए तो हो सकता है उससे जुड़ी हुई कोई बातचीत हो जो कि एक शेप ले रही है, एक रूप ले रही है। तो ओवरऑल इन सब मामलों में आज का दिन आपका बहुत अच्छा जाएगा, पॉजिटिव जाएगा। चलिए बात करते हैं अब अगली राशि की। क्या कह रहे हैं कार्ड्स धनु राशि वालों के बारे में। बहुत बढ़िया है, रिलेशनशिप पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा है, एक अच्छे टाइम बिताएंगे और किसी एक अग्रीमेंट तक पहुंचेंगे, यानी कि आपकी बात मानी जाएगी। मतलब आप अपने जीवन साथी या बिजनेस पार्टनर के साथ कोई एक ऐसी बात करेंगे जिसको कि आप एक सॉलिड रूप दे पाएँ, भविष्य में एक नींव रख पाएँ, किसी काम की नींव रख पाएँ, तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो कहीं ना कहीं नींव रखने के लिए, कोई काम शुरू करने के लिए आज का दिन आपका बहुत अच्छा रहेगा। बात करते हैं अब मकर राशि वालों के बारे में। <clears throat> मकर राशि वालों, चलिए जानते हैं आज का दिन कैसा जाएगा। पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी, कहीं मन में खुशी रहेगी, किसी पुराने दोस्त से खबर आ सकती है, पारिवारिक सदस्यों से मुलाकात होगी और कहीं ना कहीं एक उत्साह बना रहेगा। कुछ ऐसा होगा जो कि आप जिसकी प्लानिंग कर सकते हैं कि गेट टुगेदर हो, शाम में किसी दोस्तों से मिलना हो, पारिवारिक सदस्यों के साथ एक अच्छा टाइम बिताना हो, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें आपकी बहुत अच्छी रहेंगी, जिससे कि मन आपका जो है वो खुश हो जाएगा। आप अपने आप में कंफर्टेबल फील करेंगे, उत्साहित फील करेंगे और किसी प्रकार का तनाव चल रहा था तो वो दूर होगा। मिलजुल के पार्टनरशिप द्वारा आप बहुत कुछ हासिल कर पाएंगे, बहुत कुछ पा पाएंगे। अब बात करते हैं कुंभ राशि वालों के बारे में। कुंभ राशि वालों, आज के दिन थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट हो सकता है। आप उन चीज़ों पे ध्यान लगाएंगे जो आपके बस में नहीं है, जो आपके हाथ के बाहर जा चुकी हैं, जो आपके कंट्रोल में है उन पे ध्यान लगाएं तो फिर भी आपकी चीज़ें ठीक रहेंगी। लेकिन जो हाथ से बाहर चली गई हैं उस पर अगर आप एनर्जी डालेंगे तो मन के हिसाब का नहीं होगा, तो फिर क्या होगा कि तनाव बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो तनाव को बैलेंस करने के लिए आपको जो है मन वहीं लगाना है, ध्यान वहीं देना है जो कि आपके हिसाब का हो। ऐसा लगेगा कि समय व्यर्थ हो गया, चीज़ें आपकी वेस्ट हो गई, आपने एनर्जी अपनी गलत लगा दी। <clears throat> ये सब सारे तमाम ख्याल आपको आज के दिन घेर कर रखेंगे। बहुत नेगेटिव ना होएं, कुछ ऐसे काम करें जिससे मन लगे तो वो बेटर रहेगा। मीन राशि वालों, आज का दिन आपका बहुत बढ़िया रहेगा, एक प्लेजेंट सरप्राइज लेकर आ रहा है, बहुत अच्छा रहेगा। इमोशनल अप एंड डाउन रहेगा, लेकिन आप में से कई लोग बहुत हैप्पी रहेंगे तो कई लोग एकदम दुखी भी हो सकते हैं। कई चीज़ें बनेंगी, कई चीज़ें बिगड़ेंगी। बहुत वेट कर रहे थे किसी बात का, किसी खबर का, तो लेकिन ऐसी खबर मिल सकती है जिससे कि मन दुखी हो जाए। कोई ऐसी न्यूज़ हो सकती है, किसी से ऐसी बातचीत हो सकती है जिससे कि मन विचलित हो जाए, तो वो परेशानी का कारण बन सकती है। तो कहीं ऐसी बातचीत हो रही है जिससे मन विचलित हो रहा है तो मैं बेटर करूँ कहूँगी कि आप वॉक करें, मेडिटेशन करें, चैंटिंग करें, म्यूज़िक सुनें, कोई ऐसा काम करें जो आपके मन को खुशी देता है। दोस्तों, अगर आपको ये मेरा एपिसोड पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और प्लीज़ अपना, अपने परिवार का, अपने चाहने वालों का खूब खूब ख्याल रखिएगा। लेती हूँ आपसे विदा, ऐसे एक ख़ास बातें लेकर आऊँगी मैं केवल astro tak पे। नमस्कार, आप सबका दिन बेहद बेहद शुभ हो।